नमस्कार, स्वागत है आपका और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel remake edupath. E Shikshakosh के माध्यम से सभी शिक्षक आइदर वो नियोजित हों या नियमित शिक्षक हों या बीपीएससी टीआरई के माध्यम से बहाल शिक्षक हों, सभी शिक्षकों का ऑनलाइन attendance बन रहा है। लेकिन स्थिति यह है कि e Shikshakosh ऐप में रोज नित नए समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं, जिससे शिक्षकों का जो है attendance है वो बन नहीं पा रहा है। कहीं नेटवर्क की समस्या है, कहीं आपको लोकेशन की समस्या है। Attendance बनाए भी जा रहे हैं फिर भी एब्सेंट काउंट हो रहा है, एब्सेंट काउंट हो जा रहा है। वो आपका नौ बजे से पहले attendance बना रहे हैं, attendance आपको आके लगते लगते नौ बजे से बाहर हो जा रहा है। प्रयास कर रहे हैं नौ बजे से पहले ही attendance लगता है, दस बजे के आसपास attendance लग भी जाता है, एब्सेंट काउंट हो जाता है। अब यहाँ स्थिति यह बन रही है कि बहुत सारे शिक्षकों में यह भय व्याप्त है, जी हाँ, भय व्याप्त है कि वेतन की कटौती तो नहीं होगी। जी हाँ, यह प्रश्न सभी शिक्षकों के मन में है। आज ही को लिया जाए कि सभी शिक्षकों ने अपने attendance बनाए हैं, लेकिन एब्सेंट पूरे Bihar लेवल पे एब्सेंट आपको दोपहर यूं समझें कि बारह बजे के पहले, बाद में धीरे धीरे वो सिंक्रोनाइज हुआ है, वो चीजें हुई हैं। इस तरह की बहुत सारी समस्याएं और दो चार होना पड़ रहा है e Shikshakosh ऐप के इस attendance सिस्टम से। तो यहाँ यह सरकार ने क्या व्यवस्था की है और क्या नियम है कि क्या यदि आपका e Shikshakosh के माध्यम से टेक्निकल समस्या होने से, लोकेशन होने से, नेटवर्क होने नहीं होने से अगर attendance नहीं लगता है तो क्या आपका वेतन कट जाएगा? इस वीडियो के माध्यम से मैं आप तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचाऊंगा कि क्या है नियम, मूल नियम क्या है। कुछ जिलों ने ये पत्र निकाल के बताया है कि नहीं कटेगा, तो क्या कैसे होगा, मूल नियम क्या है, ये वीडियो को देखते हैं और समझते हैं कि क्या है। आपके सामने एक पत्र दिख रहा है, यह पत्र है आपको कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी सुपौल का। उन्होंने सभी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी और प्रधानाध्यापक मध्य विद्यालय चिन्हित मध्य विद्यालयों को भेजा है और विषय यह है, विषय उन्होंने यह बताया है कि जीओबी और एसएसए से आच्छादित नियोजित और नियमित शिक्षकों का माह अक्टूबर 2024 के भुगतान के संबंध में। हम इसको उदाहरण के रूप में लेके चलते हैं। भले अक्टूबर माह का भुगतान के बारे में ये पत्र है भले, लेकिन यह कहीं ना कहीं एक नियम को जनरेट कर रहा है, एक रूल को जनरेट कर रहा है। तो क्या पत्र क्या कह रहा है? पत्र में यह कहा जा रहा है कि उपर्युक्त विषय इस संबंध में अंकित करना है कि एसएसए से आच्छादित नियोजित नियमित शिक्षकों के माह अक्टूबर का वेतन भुगतान e Shikshakosh पर उपस्थिति के आधार पर वेतन विपत्र तैयार करने हेतु निर्देशित किया गया था।
पहले किया गया है, पत्र में भी कहा गया है, पहले जितने भी आदेश आए हैं कि आपको e Shikshakosh पर जो उपस्थिति है उसी के आधार पर वेतन विपत्र आपका बनेगा। अंकनीय है कि अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग Bihar पटना के पत्रांक छह सात नौ दिनांक सत्ताईस आठ दो हजार चौबीस की कंडिका घ पांच में यह निर्देश अंकित है कि सर्वर डाउन, नेटवर्क की समस्या या कोई अन्य तकनीकी समस्या के कारण यदि प्रधानाध्यापक शिक्षक अपनी उपस्थिति दर्ज नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसी स्थिति में शिक्षक द्वारा भौतिक रूप से उपस्थिति पंजी में दर्ज उपस्थिति के आधार पर वेतन का भुगतान किया जाएगा। यहाँ क्लियर है, साफ है और एकदम क्रिस्टल क्लियर है कि यदि नेटवर्क की समस्या के कारण, सर्वर डाउन होने के कारण और अन्य तकनीकी समस्या होने के कारण यदि attendance नहीं दर्ज हो पा रहा है तो विद्यालय में जो भौतिक उपस्थिति पंजी है, यानी जिसमें हम attendance बनाते हैं, वो आधार बनेगा वेतन भुगतान का। और इसे आपको एचएम आप उसको वेरीफाई करके, जस्टिफाई करके और वो आपको एक्नॉलेज करके आगे भेजेंगे और वेतन नहीं कटेगा। इसलिए इस भय से बिल्कुल बाहर निकलना है, आपका कोई कसूर नहीं है। अगर नहीं चल रहा है, सर्वर नहीं चल रहा है, नेटवर्क नहीं है, लोकेशन नहीं फाइंड हो रहा है, आप कुछ नहीं कर सकते। अगर आपने ट्राई किया, अगर जस्टिफाई हो रहा है एचएम के माध्यम से कि हाँ टीचर थे, चूंकि जो उपस्थिति पंजी होती है इसका कस्टडियन एचएम होता है और एचएम के, के कस्टडियन होने के आपको फलस्वरूप यदि कोई शिक्षक वहां attendance में आपका attendance बनाता है तो कहीं ना कहीं लाइबल आपका एचएम है और एचएम उसको प्रमाणित करता है, एचएम उसके लिए जिम्मेदार होता है कि हाँ उस शिक्षक ने नौ बजे अपना attendance बना लिया है। जब वहां साइन कर दिया शिक्षक कोई तो एचएम के द्वारा वो वेरीफाई है, चूंकि कस्टडियन एचएम होता है तो वह आप अप्रूवल है एचएम का कि हाँ उस उपस्थिति पंजी में जो भौतिक उपस्थिति पंजी है उसमें दर्ज उपस्थिति शिक्षक के द्वारा उसी समय की गई है। तो यहाँ बिल्कुल इस भय से बाहर निकलने की जरूरत है कि अगर सर्वर डाउन और नेटवर्क की समस्या है और लोकेशन तकनीकी आदि समस्या है तो भुगतान वेतन भुगतान पर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब बात आती है कि क्या यह कंडिका घ पांच है, पत्रांक छह सात नौ आखिर है क्या? आइए इस वीडियो के माध्यम से हम उसको भी एक नजर देखते हैं। कंडिका घ पांच और पत्रांक छह सात नौ आपके सामने है, पत्रांक छह सात नौ और इसमें आपको कंडिका घ पांच, आइए उसको देख लेते हैं। और ये ही मूल पत्र है और इसी मूल पत्र के आधार पर सारा का सारा attendance system आपका काम कर रहा है। आइए यही है आपका घ है, ये आपके सामने दिख गया घ और इसी के कंडिका पांच की बात हो रही है। तो आइए कंडिका पांच की तरफ चलते हैं और कंडिका पांच को देख के हम खुद को आश्वस्त कर लेते हैं और इस भय से, चूंकि बिल्कुल भयभीत होना आपका लाजमी है, गलती आपकी नहीं, कसूर आपका नहीं, फिर भी अगर वेतन कट जाए उस नेटवर्क और तकनीकी समस्या के चलते तो तकलीफ और भय लाजमी है। आइए कंडिका पांच क्या कह रहा है। सर्वर डाउन, नेटवर्क की समस्या या कोई अन्य तकनीकी समस्या के कारण यदि प्रधानाध्यापक शिक्षक अपनी उपस्थिति दर्ज नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसी स्थिति में शिक्षक द्वारा भौतिक रूप से उपस्थिति पंजी में दर्ज उपस्थिति के आधार पर वेतन भुगतान किया जाएगा। तो क्लियर हो गया, यदि नेटवर्क की समस्या है, सर्वर डाउन है और अन्य तकनीकी समस्या है, ध्यान रखना है। ऐसा है नहीं कि आप खुद ही नौ बजे के बाद आए तब चीजें अगर होती हैं तो उसके लिए कहीं ना कहीं लाइबल, अगर नौ बजे आपका attendance वो बनवा ले रहे हैं, आ रहे हैं आप साढ़े नौ बजे और तकनीकी समस्या की बात आप कह रहे हैं तो उसको जस्टिफाई एचएम को करना पड़ेगा। लेकिन अगर जेन्युइन इशू है और एचएम उसको जस्टिफाई कर देते हैं, अप्रूव करके जो भौतिक उपस्थिति पंजी में अगर करते हैं तो आपका वेतन नहीं कटेगा और आपने जो साइन किया है attendance रजिस्टर में वही आपका attendance प्रूफ काउंट होगा। तो यही है इस वीडियो का बनाने का उद्देश्य। आशा है आपको इस इंफॉर्मेशन से आप अपडेट हुए होंगे और जो मन में एक संशय और भ्रम और भय की स्थिति बनी थी वो उससे आप बाहर निकल रहे हैं। तो नेटवर्क की समस्या के लिए आप जिम्मेदार नहीं है, दिमाग में ये बात लेने की जरूरत है, दिमाग में ये स्टोर कर लेने की जरूरत है। तो मिलते हैं जल्दी ही इसी तरह के कंटेंट और इसी तरह की इंफॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखें। जय हिंद। यदि वीडियो पसंद आया हो, कंटेंट आपको लगा कि ये लाभप्रद है, हमें अपडेट कर रहा है, हमें नियम और रूल्स से अवगत करा रहा है, तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा, लोगों के साथ शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद।